हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है हमारे छोटे से परिवार seven eleven study YouTube channel पर। और आज हम जो चर्चा करने वाले एक लेटेस्ट पेपर जो कि आरपीएससी द्वारा लिया गया था, फूड सेफ्टी ऑफिसर का, भी कब लिया था? अभी 27 जून को लिया गया था, अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए, 10 से 12 दिन ही हुए। और लेटेस्ट पेपर का पैटर्न आप देख सकते हो कैसा पेपर बना था। इसके अलावा आप राजस्थान के कौन से एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, LDC, patwari, RS pre, junior accountant, छात्रावास, लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड, ठीक है, तो आप जो भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो हमसे जुड़ सकते हो, इससे आपकी तैयारी मजबूत होगी और आपके सिलेक्शन के चांस भी बेहतर हो जाएंगे। तो अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाने के लिए हमारे साथ जुड़िए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि आपको नवीनतम जो पेपर पेपर बन रहे हैं आरएसएसबी बोर्ड के और आरपीएससी के, उनका आपको एकदम पैटर्न आपको पता पड़ सके और कहाँ से क्वेश्चन उठ रहे हैं वो भी आपको पता पड़ सके। रिपीटेड जो क्वेश्चन है वो आपके पेपर में बिल्कुल गलत ना हो। तो चलता है पहला क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जैसा कि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा पहला क्वेश्चन पर अपन आ चुके हैं। बाला नृत्य, मांदल नृत्य, लूर नृत्य, कूद नृत्य किस जनजाति का नृत्य है, ये आपको बताना है। किस जनजाति का नृत्य ये आपको बताना है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ग्रासिया जनजाति के नृत्य, ये कौन सी जनजाति के नृत्य? ये ग्रासिया जनजाति के नृत्य है। इसकी एक दो छोटी सी ट्रिक मैं आपको बताता हूँ, आपको याद रखनी है, ठीक है, हमेशा याद रहेंगे। मावा, मावा मौज गोकुल, मावा मौज गोकुल, गोकुल। माँ से आपका मांदल हो जाएगा, वा से आपका वालर हो जाएगा, गो से आपका घोर हो जाएगा, कू से आपका कूद हो जाएगा, ले से आपका लूर हो जाएगा, ठीक है, और मो से आपका मोरिया हो जाएगा और जे से आपका जवारा हो जाएगा, ठीक है। वापस से मैं बताऊं क्या ट्रिक है आपको, वापस से एक बार वापस से बता देता हूँ, छोटी सी ट्रिक है, ज़्यादा बड़ी ट्रिक नहीं है। मावा मौज, मावा मौज गोकुल, ठीक है। बार बार आप तीन चार बार मैं जब बताऊंगा तो आपके दिमाग में एकदम से फिट हो जाएगा, ठीक है। माँ से मांदल वालर, मोरिया जवारा, गौर कूद और लूर नृत्य, ये जो है ग्रासिया जनजाति के नृत्य मैंने आपको बताया, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मैं आपको कालबेलिया जनजाति के नृत्य भी आपको बता ही देता हूँ, ठीक है। इसकी छोटी सी ट्रिक है, कालबेलिया नृत्य आपको याद नहीं रहता तो आपको नाम याद रखना बाईपास। कहा भाई कालबेलिया कहाँ मिलते हैं? बाईपास पे मिलते हैं, ठीक है। तो इस तरह आप याद रख सकते हो, बांगड़िया, इंडोनी, पनिहारी और संकरिया नृत्य, ठीक है। तो इस ट्रिक से आपको याद रह जाएंगे, बांगड़िया, इंडोनी, ठीक है, पनिहारी और संकरिया नृत्य, ये चार नृत्य जो कालबेलिया जनजाति के नृत्य हैं। इसके अलावा मैं और बात कर लूँ तो भील जनजाति के मैं बात कर लेता हूँ। तो भील जनजाति की जो छोटी सी ट्रिक आपको याद रखनी है, क्या याद रखनी है? गंवरी गैर ने दियो हार, ठीक है। क्या ट्रिक है देखो, वापस से बता रहा हूँ मैं, बहुत आसान ट्रिक है, ज़्यादा टफ नहीं है। गंवरी गैर ने दियो हार, ठीक है, तो गंवरी का गंवरी हो जाएगा आपका, गे का घेर का घेर हो जाएगा आपका, ठीक है। इसके बाद मैं बात कर लूँ तो ने से आपका नेजा हो जाएगा, ठीक है, दी से आपके द्विचक्री हो जाएगा, यू से आपका युद्ध नृत्य हो जाएगा, हा से आपका हाथी मना हो जाएगा, ठीक है, और रे से आपका रमणी नृत्य हो जाएगा। गंवरी गेर ने दियो हार, गंवरी से गंवरी, गेर से गेर, ने से नेजा, दी से आपका द्विचक्री हो जाएगा, यो से आपका युद्ध नृत्य हो जाएगा और हा से आपका हाथी मना, रे से आपका रमणी नृत्य हो जाएगा। तो ये प्रमुख नृत्य थे जिनके बारे में अपन ने बात करी थी। इसके अलावा ग्रासिया जनजाति से जुड़े कुछ अन्य तथ्यों की अपन बात कर लेते हैं। तो देखो, ग्रासियों के जो घर होते हैं उन्हें घेर कहा जाता है भाई। क्या कहा जाता है? घेर कहा जाता है। और ग्रासियों के गांव को फालिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फालिया कहा जाता है। ग्रासिया जनजाति में जो मृत्यु बोझ होता है उसे कांदिया के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? कांदिया, ठीक है। और इसके अलावा बात कर लूँ तो मैं मुखिया, जो ग्रासिया का जो मुखिया होता है वो सहलोत कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? सहलोत कहलाता है। ग्रासिया जनजाति का जो मुखिया होता है वो सहलोत कहलाता है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट सवाल जो कि आरपीएससी द्वारा पूछा गया था, ग्रासिया जनजाति के लिए जो विकास कार्य करने वाली जो संस्था है ना उसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसका जो आपका राइट आंसर था वो बिल्कुल हेलरू था। ये आरपीएससी द्वारा पूछा हुआ सवाल है कि हेलरू संस्था का संबंध कौन सी जनजाति से, तो ग्रासिया जनजाति से इसका संबंध है बिल्कुल। और इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो एक होता अपना सोहरी। सोहरी नाम आपने सुना होगा। सोहरी मतलब सोहरिया क्या होती है, जो ग्रासिया जनजाति जो होती है उसमें जो अनाज की जो कोटियाँ होती है ना उसमें उसे सोहरी कहा जाता है अभी, ठीक है। ग्रासिया जनजाति की जो अनाज की कोटियाँ होती थी उसे सोहरी के नाम से जाना जाता है। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है, सुमेलित करना आपको। तो अगला क्वेश्चन बिल्कुल आपके सामने है, तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। अगला क्वेश्चन क्या है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। सूची के नीचे दिए गए कूट करके सही उत्तर को चुनना है आपको। एक तरफ पुस्तकें दी हुई है, एक तरफ आपको लेखक दिए हुए, एक तरफ आपको क्या पुस्तकें मिलेगी, एक तरफ आपको लेखक मिलेंगे, ठीक है। तो देखते हैं, हमीरायण जो कि अपनी पद्मनाभ की हो जाएगी, ऑप्शन नंबर तीन। रणमल छंद जो आपका हो जाएगा बिट्टू सूजा का हो जाएगा, ठीक है। अचलदास श्री खींची री वचनी का शिवदास गार्डन की हो जाएगी और राव जेतसी छंद श्रीधर व्यास का हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका मैंने सुमेलित कर दिया। इसके अलावा मैं कुछ और ग्रंथों की बात कर लूँ, जैसे हमीर महाकाव्य किसने लिखा था? नैनचंद्र सूरी ने लिखा था। किसने लिखा था भाई? हमीर महाकाव्य नैनचंद्र सूरी ने। राज वल्लभ की बात कर लूँ तो मंडन की करती है, एग्जाम में पूछी हुई कृतियाँ बता रहा हूँ मैं आपको, केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट अपने नोट्स में जरूर ऐड करना, बहुत शानदार शानदार कृतियाँ और उनके लेखक के नाम मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। पृथ्वीराज विजय की बात कर लूँ तो इसके जो लेखक थे वो जयानक थे। कौन थे? पृथ्वीराज विजय के जो लेखक है जयानक है। सुरजन चरित्र के जो लेखक है वो चंद्रशेखर है। कौन है? चंद्रशेखर। राज विनोद की मैं बात कर लूँ तो भट्ट सदाशिव। कौन है भाई? राज विनोद के जो रचयिता भट्ट सदाशिव है, ठीक है। इसके अलावा एक शानदार कृति थी बीकानेर रियासत के जो शासकों के बारे में वर्णन था, करमचंद वंशोत्कीर्ण काव्यम, ये किसने लिखा था? तो ये जय सोम ने लिखा था। किसने लिखा था? जय सोम ने। ये भी आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट करती है, एग्जाम में पूछी हुई है। एक अपनी अमर काव्य वंशावली है जो कि रणछोड़ दास भट्ट ने लिखी थी। भाई अमर काव्य वंशावली किसने लिखी थी? रणछोड़ दास भट्ट के द्वारा रचित है। इसके अलावा और बात कर लेते हैं अपन और, तो हमीरायण मैंने आपको बता ही दिया। कानड़दे प्रबंध जो है ना ये किसके द्वारा लिखी गई, ये भी पद्मनाभ के द्वारा लिखी गई। तो हम हमीरायण और कानड़दे प्रबंध ये दोनों के रचयिता जो है पद्मनाभ है, ठीक है। और हमीरायण में क्या है, तो जालोर रियासत है ना, जालोर रियासत के शासकों का वर्णन मिलता है इस हमीरायण में। ऑप्शन नंबर ए जो वाला हमीरायण है इसमें जालोर के शासकों का वर्णन मिलेगा। पृथ्वीराज रासो की बात कर लूँ तो इसके जो रचयिता वो चंद्रवृदय है। खुमान रासो की बात कर लूँ तो दलपत विजय, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा विरुद्ध छत्री और किरतार बावनी की मैं बात कर लूँ तो इसके जो रचयिता है कौन है, कवि दुरसा आडा है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। जो महत्वपूर्ण जो कृतियाँ थी मैंने आपको बता दी है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में बोली जाने वाली बोली कहलाती है, क्या कहलाती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा डूंगरपुर और बांसवाड़ा में जो बोली बोली जाती है वो वागड़ी बोली बोली जाती है। कौन सी बोली बोली जाती? वागड़ी बोली बोली जाती है। अब अगर बात कर लें कि राजस्थानी भाषा की जो उत्पत्ति हुई वो शौरसेनी के गुज्जर अपभ्रंश से मानी जाती है, ठीक है। और राजस्थानी राजस्थानी भाषा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो 21 फरवरी को मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना। कब मनाया जाता है? 21 फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो राजस्थान की भाषा का जो वर्गीकरण है जॉर्ज इब्राहिम ग्रियर्सन ने कितने भागों में बांटा था? तो पांच भागों में बांटा था। जॉर्ज इब्राहिम ग्रियर्सन ने राजस्थानी भाषा को कितने भागों में बांटा था? पांच भागों में। कौन कौन सी? एक तो आपकी पश्चिमी राजस्थानी हो जाएगी, एक आपकी मध्य पूर्वी राजस्थानी हो जाएगी, एक आपकी उत्तर पूर्वी राजस्थानी हो जाएगी, एक दक्षिणी पूर्वी राजस्थानी हो जाएगी, एक दक्षिणी राजस्थानी हो जाएगी, ठीक है। तो इन पांच भागों में इनने बांटा है, ठीक है। वापस से बता देता हूँ मैं कौन कौन से भागों में बांटा, देखना मैप से बता देता हूँ जो आपको समझने में थोड़ा ईजी हो जाए, कंसेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर हो जाए, ठीक है। ये राजस्थान का मैप है जो कि आपके सामने थोड़ा सही नहीं बना तो आप देख लेना। पश्चिमी राजस्थानी, ठीक है, एक पार्ट हो गया पश्चिमी राजस्थानी, दूसरा हो गया मध्य पूर्वी राजस्थानी, ये मध्य पूर्वी राजस्थानी, तीसरा हो गया उत्तर पूर्वी राजस्थानी, उत्तर पूर्वी राजस्थानी हो गया, ठीक है। चौथा जो आपका आपका हो गया कौन सा, दक्षिणी पूर्वी राजस्थानी, ये दक्षिणी पूर्वी राजस्थानी और दक्षिणी राजस्थानी, इन पांच भागों में बांटा है, ठीक है। जॉर्ज इब्राहिम ग्रियर्सन की जो बुक थी कौन सी थी, तो लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया के अंदर इसका विश्लेषण आपको मिलता है। जबकि एल पी तेसीतोरी ने राजस्थान की बोलियों को केवल दो भागों में बांटा भी, ठीक है। एल पी तेसीतोरी की मैं बात कर लूँ तो राजस्थानी भाषा को कितने भागों में बांटा, तो दो भागों में बांटा है। कि सर कौन कौन से में बांटा, तो एक तो आपकी पश्चिमी राजस्थानी पूरी, ठीक है, और एक आपकी पूर्वी राजस्थानी, बस दो ही भागों में बांटा, एक तो पश्चिमी राजस्थानी, एक पूर्वी राजस्थानी। और पश्चिमी राजस्थान के अंदर कौन कौन सी भाषाएं लिए, तो शेखावटी, ठीक है, डडकी, थली, बीकानेरी, किशनगढ़ी, खैराड़ी, गोड़वाटी और देवड़ावटी, ये पश्चिमी राजस्थान की। जबकि पूर्वी राजस्थान के अंदर कौन कौन सी लिए, तोरावटी, ढूंढाड़ी, अजमेरी, राजावाटी, चौरासी, नागरचोल और हाड़ौती को लिया है। तो अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन देखो बिल्कुल आपके सामने है।
निम्नलिखित में से अरावली का कौन सा शिखर शहर से नीचा है किंतु अचलगढ़ से ऊंचा है? तो अपन देख लेते हैं कौन सा है। देखो मैं बना देता हूँ बिल्कुल आपके सामने, एक डायग्राम से अपन समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सबसे ऊंचा जो हो गया अपना 1722 गुरु शिखर हो गया, ठीक है, ये गुरु शिखर हो गया आपका। गुरु शिखर के बाद आ जाएगा आपका शेर, शेर का जो हो जाएगा पंद्रह सौ सत्तानवे हो जाएगी, ठीक है। शेर के बाद जो हो जाएगी आपकी दिलवाड़ा, दिलवाड़ा जो हो जाएगी चौदह सौ बयालीस हो जाएगी आपकी, ठीक है। दिलवाड़ा के बाद में बात कर लूँ तो आपकी आ जाएगी अचलगढ़, सॉरी जरगा, कौन सी आ जाएगी जरगा, चौदह सौ इकतीस। जरगा के बाद में बात कर लूँ तो आपकी कौन सी आ जाएगी अचलगढ़, अचलगढ़ आ जाएगी आपकी। अचलगढ़ की जो ऊंचाई है, अचलगढ़ की ऊंचाई कितनी हो जाएगी तेरह सौ अस्सी मीटर। तो अब इसने ये पूछा कि अचलगढ़ से तो ऊपर लेकिन शहर से नीचे, अचलगढ़ से ऊपर और शहर से नीचे हो, ठीक है। तो कौन सी चोटी आ रही है इसमें? देखो एक ही चोटी आ रही जरगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जरगा की ऊंचाई कितनी है? तो चौदह सौ इकतीस मीटर जरगा की ऊंचाई है आपकी, ठीक है। खो की मैं बात कर लूँ तो खो की जो ऊंचाई है जयपुर में पड़ती है नौ सौ बीस मीटर ऊंची है, ठीक है। रघुनाथगढ़ की मैं बात कर लूँ तो एक हज़ार पचपन ये सीकर में पड़ती है। सायरा की मैं बात कर लूँ तो ये उदयपुर में पड़ती है, नौ सौ मीटर ऊंची है। कितनी भी नौ सौ मीटर ऊंची है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते गाइस, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कौन सा पर्वत जालोर पर्वतीय क्षेत्र में नहीं है, ये आपको बताना है। तो देखो इसका देखते हैं अपन, रोजा भाकर, जारोला पहाड़, इसराना भाकर, गोगुंदा। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये जालोर पर्वतीय क्षेत्र में नहीं है। गोगुंदा जो आपका पड़ता है ये उदयपुर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है ये गोगुंदा जो कि चोटी है उदयपुर में पड़ती है। इसकी गोगुंदा की जो ऊंचाई की बात कर लूँ तो आठ सौ चालीस मीटर है, ठीक है, आठ सौ चालीस मीटर ऊंचा है। अब देखो मैं जो जालोर की जो प्रमुख चोटियाँ हैं उनके बारे में बात कर लूँ जो कि जसवंतपुरा की पहाड़ियों में पड़ती है। एक छोटी सी ट्रिक आपको याद रखनी है, इससे आपका पूरी चोटी याद हो जाएगी। डो ई रो, डो ई रो जा सु, डो ई रो जासू, ठीक है, ये ट्रिक आपको याद रखनी है, ठीक है। डो ई रो, डो ई रो जासू, डो ई रो जासू, डो ई रो जासू। डो से डोरा पर्वत, ई से इसराना भाकर, रोजा भाकर, जारोला और सुंदा माता। क्लियर हो गया, ठीक है। डोरा पर्वत, इसराना भाकर, रोजा भाकर, जारोला और सुंदा माता, ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब मैं बता दूं, डोरा डोरा पर्वत की जो ऊंचाई है आठ सौ उनसत्तर है, ठीक है। इसराना भाकर की बात कर लूँ तो आठ सौ उनचालीस है। रोजा भाकर की बात कर लूँ तो सात सौ तीस है। जारोला की बात कर लूँ तो पाँच सौ अट्ठासी मीटर ऊंचा है। कितना भाई? पाँच सौ अट्ठासी मीटर ऊंचा है। जबकि सुंदा माता पर्वत की मैं बात कर लूँ तो चार सौ पचास मीटर ऊंचा है। कितना? चार सौ पचास मीटर। तो ये जो ट्रिक है इससे आपकी जालोर की जो पर्वत चोटियाँ वो बिल्कुल आप याद रख सकते हो। और कभी इसको क्रम से जमाना यानी असेंडिंग डिसेंडिंग यानी आरोही अवरोही क्रम में जमाने की कह दे तो इस ट्रिक से आप बिल्कुल याद रख सकते हो। अगर आपको ऊंचाई याद नहीं है फिर भी आपका जो ऑर्डर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, वाकल तथा सही धारा से मिलने से जो नदी बनती है वो कौन सी नदी है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, साबरमती नदी बनती है। कौन सी? साबरमती नदी बनती है, ठीक है। साबरमती जो कि उदयपुर की अरावली के डेबर झील से निकलती है, ठीक है। इसकी लंबाई की मैं बात कर लूँ तो इसकी कुल लंबाई जो है तो तीन सौ इकहत्तर किलोमीटर है, ये आपको याद रखना, ठीक है। राजस्थान में कितनी है तो अड़तालीस किलोमीटर राजस्थान में बहती है, बाकी तीन सौ तेईस किलोमीटर जो कि गुजरात में बहती है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब इसकी सहायक नदियों की बात कर लेते हैं अपन। देखो दाई तरफ से केवल एक नदी मिलती है, कौन सी नदी? सई नदी मिलती है। सई नदी जो इसको दाई तरफ से मिलती है, बाकी सारी इसकी जो सहायक नदियाँ वाकल, हरनौ, हथमती, वात्रक, ये सारी जो बाई तरफ से मिलती है, ठीक है। ये अपना जल जो ले जाती है खंबात की खाड़ी में ले जाती है। ये दो राज्यों में बहती है, एक तो राजस्थान एक गुजरात में। इसमें एक प्रमुख बांध बना हुआ जो कि कभी पूछा नहीं, अगर पूछा जा सकता हो तो धरोई बांध उसका नाम है। क्या नाम है? धरोई बांध, ये आपको याद रखना, धरोई बांध, ठीक है, जो कहाँ पड़ता है? मेहसाणा गुजरात के अंदर पड़ता है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए, सही उत्तर का चयन नीचे दिए गए कूट से करना आपको, ठीक है। तो सबसे पहला अपन सुमेलित कर लेते हैं। नवलखा झील आपकी कहाँ पड़ती है? तो बूंदी में पड़ती है, ठीक है। ताल छापर झील आपकी कहाँ पड़ती है? चूरू में पड़ती है। तालाब शाही आपकी धौलपुर में पड़ती है। पचभद्रा आपकी बाड़मेर में पड़ती है। क्लियर हो गया। इसके अलावा देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य नवलखा से संबंधित जो कंफ्यूजन वाले जो तथ्य हैं ना वो अपन आज क्लियर कर लेते हैं। सबसे पहले जैसा कि इसमें क्वेश्चन में बता दिया, नवलखा झील आपकी बूंदी में पड़ती है। नवलखा दुर्ग की मैं बात कर लेता हूँ, झालावाड़ में पड़ता है। नवलखा दुर्ग झालावाड़ में, नवलखा बुर्ज चित्तौड़गढ़ में, नवलखा बुर्ज चित्तौड़गढ़ में, नवलखा बावड़ी डूंगरपुर में पड़ती है। नवलखा बावड़ी कहाँ पड़ती है? डूंगरपुर में। नवलखा दरवाजा रणथंभौर दुर्ग में पड़ता है। नवलखा दरवाजा कहाँ पड़ता है? रणथंभौर दुर्ग में। नवलखा बाग की बात कर लो तो ये भरतपुर में पड़ता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना। नवलखा मंदिर की बात कर लो तो पाली में पड़ता है। नवलखा मंदिर जो है आपका कहाँ पड़ता है? पाली में। नवलखा महल की मैं बात कर लूँ तो उदयपुर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? उदयपुर में। देखो वापस से एक बार मैं अच्छे से रिपीट कर रहा हूँ, धीरे धीरे से आप अपने नोट्स में ज़रूर लिखना। ये तथ्य बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसमें आप कंफ्यूज हो जाते हो कि कौन सा कहाँ है, सारे नवलखा है। तो नवलखा झील झील आपकी बूंदी में हो गई, नवलखा दुर्ग आपका झालावाड़ में हो गया, नवलखा बुर्ज चित्तौड़गढ़ में हो गया, नवलखा बावड़ी डूंगरपुर, नवलखा दरवाजा रणथंभौर दुर्ग में हो गया। नवलखा बाग की बात कर लूँ तो ये आपका भरतपुर में पड़ता है, नवलखा मंदिर पाली में पड़ता है, नवलखा महल उदयपुर में पड़ता है। नवलखा महल कहाँ पड़ता है? उदयपुर में पड़ता है। तो ये तथ्य आपको याद रखना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मैं और बात कर लूँ तो देखो राजस्थान में कुछ कन्फ्यूजन यानी भ्रमित करने वाले जो तथ्य है ना वो ज़रूर आपको याद रखने। इसके अलावा इसके अलावा देखो मैं बात कर लूँ सावन भादो झील, सावन भादो झील आपकी कहाँ पड़ती है? तो सिरोही में पड़ती है। जबकि सावन भादो बांध या परियोजना की बात कर लूँ तो कोटा में पड़ती है। सावन भादो महल की बात कर लूँ भरतपुर में पड़ती है। सावन भादो और कढ़ाइयों की बात कर लूँ तो देशनोक बीकानेर में पड़ती है। ठीक है, सावन भादो के चार तथ्य मैंने आपसे शेयर किए। सावन भादो झील सिरोही में, सावन भादो बांध कोटा में, ठीक है, सावन भादो बांध के दो, परियोजना के दो, नहर के दो, ये कोटा में ही पड़ती है। सावन भादो महल आपका भरतपुर में पड़ता है, सावन भादो कढ़ाई आपकी देशनोक बीकानेर में पड़ती है। इसके अलावा मैं बता देता हूँ कुछ कंफ्यूजन वाले और, जैसे जयसमंद झील और जयसमंद बांध। जयसमंद जो झील है ना आपकी, जयसमंद झील आपकी उदयपुर में पड़ती है, जबकि जयसमंद बांध की बात कर लूँ तो ये अलवर में पड़ता है। ठीक है, पोखरण हवेली आपकी जोधपुर में पड़ती है, जोधपुरा सभ्यता आपकी जयपुर में पड़ती है। देखो पोखरण जो कि जिला है जैसलमेर का, जो कि शहर है पोखरण, लेकिन पोखरण हवेली कहाँ पड़ रही है? जोधपुर में पड़ रही है। जोधपुरा सभ्यता आप सभी के मन में आ रहा है जोधपुर होगा, नहीं, लेकिन गलत हो जाएगा, जयपुर में पड़ती है जोधपुरा सभ्यता। अब इसके अलावा एक थंबा महल और एक थम्बिया महल, एक थंबा महल तो आपका जोधपुर में पड़ता है और एक थम्बिया महल आपका डूंगरपुर में पड़ता है। ठीक है, इसके अलावा मैं बात कर लूँ सुख महल बूंदी महल, सुख मंदिर महल आपका जोधपुर में है, सॉरी जोधपुर नहीं जयपुर, मैंने गलत बता दिया। सुख महल आपका बूंदी महल, सुख मंदिर महल आपका जयपुर में पड़ता है। ठीक है, ये आपको याद रखना। जूनागढ़ दुर्ग बीकानेर में, जूनागढ़ महल आपका कहाँ हो जाएगा? डूंगरपुर में हो जाएगा। तो ये तथ्य भी आपको याद रखना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला न्यूनतम औसत वार्षिक वर्षा प्राप्त करता है? तो देखो उदयपुर, दौसा, चित्तौड़गढ़ और नागौर, इसके अंदर देख लो कि मरुस्थलीय जिला कौन सा, जब मरुस्थल है वह कम बरसात होगी, तो ये सबसे कम जिला जो बरसात है वो बरसात में, ठीक है, कौन सा कम प्राप्त करता है वर्षा, तो ये नागौर हो जाएगा। कितनी? 31%, लगभग 31% प्राप्त करता है। ठीक है, ये आपको याद रखना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा कुछ तथ्यों की और बात कर ले अपन। राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा हो जाएगा आपका? झालावाड़। कौन सा हो जाएगा? झालावाड़। जबकि राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू, कौन सा हो जाएगा? माउंट आबू। ठीक है, और मैं बात कर लूँ कि राजस्थान की औसत वर्षा कितनी है, तो सत्तावन पॉइंट इक्यावन ये राजस्थान की औसत वर्षा है, ये आपको याद रखना। सर्वाधिक वर्षा जो कि माउंट आबू में होती है डेढ़ सौ सी एम, कितनी भाई? डेढ़ सौ सी एम। और झालावाड़ की बात कर लूँ तो सौ से एक सौ बीस सी एम झालावाड़ के अंदर होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या? उदयपुर और कोटा जिलों में अधिकांश है कैल्सी ब्राउन मृदा, नवीन मृदा, पर्वतीय मृदा, लाल दोमट मृदा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा उदयपुर और कोटा में जो पाई जाती है वो पर्वतीय मृदा पाई जाती है। कौन सी मृदा पाई जाती है? ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, पर्वतीय मृदा पाई जाती है। कुछ और जो ऐसी मृदा जो आपने कभी सुना ना हो, ठीक है, ये जो वर्गीकरण बताया ना कृषि विभाग ने राजस्थान की जो चौदह प्रकार के जो मृदा बताई ना उसमें शामिल ये सारी मृदा चार बताई। जो रेवरीना मृदा कहाँ पाई जाती है? आपकी गंगानगर में पाई जाती है। साइरोजेक्स जो मृदा पाई जाती है गंगानगर में पाई जाती है। जिप्सी फेरम मृदा आपकी बीकानेर में पाई जाती है। और नवीन भूरी मृदा जो कि ऑप्शन नंबर टू में दे रखी है कहाँ पाई जाती है? तो भीलवाड़ा और अजमेर में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? भीलवाड़ा और अजमेर में। और इसके अलावा मैं बात कर लूँ कैल्सी ब्राउन मृदा आपकी बीकानेर और जैसलमेर में पाई जाती है, बीकानेर और जैसलमेर में पाई जाती है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ लाल दोमट मृदा, तो लाल दोमट जो मृदा पाई जाती है आपको पता है राज, राजस्थान के दक्षिणी पार्ट में डूंगरपुर और बांसवाड़ा में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? डूंगरपुर और बांसवाड़ा। <coughs> तो ये तथ्य भी आपको याद रखना है जो कि इंपॉर्टेंट तथ्य है। इसके अलावा मिट्टी से जुड़े कुछ और तथ्यों की अपन बात करते हैं तो राजस्थान में वायु से जो मृदा अपरदन होता है वो सब सर्व सबसे ज़्यादा है, ठीक है। इसके बाद जो अपरदन होता है सबसे ज़्यादा वो जल अपरदन होता है। सर्वाधिक क्षेत्रफल जो है वो मृदा अपरदन का। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो मिट्टी से जो अवनालिका अपरदन होता है वो कौन सी नदी से सर्वाधिक होता है? तो चंबल नदी से सर्वाधिक होता है। देश की कुल व्यर्थ भूमि का बीस प्रतिशत बीस प्रतिशत भाग राजस्थान में स्थित है। भाई कितना? बीस प्रतिशत भाग। जबकि राजस्थान में सबसे ज़्यादा बात कर ले तो जैसलमेर में सबसे ज़्यादा व्यर्थ भूमि है सैंतीस पॉइंट तीस प्रतिशत। राजस्थान की सबसे ज़्यादा व्यर्थ भूमि जैसलमेर में और भारत की जो कि राजस्थान में कितनी प्रतिशत व्यर्थ भूमि है तो बीस प्रतिशत है, ठीक है, ये आपको याद रखना। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो देखो राजस्थान में प्रथम मिट्टी जो प्रशिक्षण प्रयोगशाला थी ना वो जोधपुर में स्थापित की गई थी। कहाँ स्थापित की गई थी? जोधपुर में स्थापित की गई, ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है? जो इंपॉर्टेंट तथ्य थे उनकी बात आपने कर ली है। अब ये क्वेश्चन नंबर टेन है। वन विभाग राजस्थान के प्रशासनिक प्रतिवेदन 2022-23 के अनुसार उन जिलों के समूह का चयन कीजिए जहां 2020-21 के आकलन के अनुसार वनावरण उनके भौगोलिक क्षेत्र के 10% से अधिक हो। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, नो डाउट। राजसमंद, करौली और धौलपुर, ठीक है, इनके भौगोलिक क्षेत्र के 10% से भी अधिक वन यहाँ पाए जाते हैं। अगले क्वेश्चन की बात कर लेता हूँ मैं। सबसे अधिक और सबसे कम महिला साक्षरता प्रतिशत जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस जिलों के युग में पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू, कोटा और जालोर। कोटा और जालोर। कोटा में कितनी है तो ये आपको याद रखना पैंसठ पॉइंट नौ है, जबकि जालोर की जो है अड़तीस पॉइंट पाँच है, ये भी आपको याद रखना, ठीक है। इसके अलावा मैं इंपॉर्टेंट बात कर लूँ तो देखो सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले जिलों की बात कर ले तो सबसे पहला आपका आएगा कोटा। सबसे पहला कौन सा हो जाएगा? कोटा, ठीक है। कोटा की मैंने आपको बता दी कितनी अभी पैंसठ पॉइंट नौ है, ठीक है। इसके बाद जो आएगा आपका जयपुर आएगा, जयपुर की कितनी है तो चौंसठ पॉइंट है, ठीक है, चौंसठ प्रतिशत। फिर आएगा झुंझुनू, झुंझुनू की कितनी हो जाएगी? इकसठ प्रतिशत हो जाएगी, ठीक है। फिर आएगा गंगानगर, गंगानगर की कितनी हो जाएगी तो उनसठ पॉइंट सात प्रतिशत। ये चार जिले जो कि महिला साक्षरता के सर्वाधिक साक्षरता वाले जिला है। इसके अलावा न्यूनतम की बात भी कर ही लेते हैं अपन। तो न्यूनतम की मैं बात करता हूँ, सबसे पहले जालोर मैंने आपको बता दिया, जालोर का कितना है तो अड़तीस पॉइंट पाँच है, अड़तीस पॉइंट पाँच। जालोर के बाद नंबर आता है सिरोही का, सिरोही का कितना उनचालीस पॉइंट सात प्रतिशत है। जबकि जैसलमेर की महिला साक्षरता की बात कर लूँ मैं तो उनतालीस पॉइंट सात, सिरोही की और जैसलमेर की दोनों की उनतालीस पॉइंट सात है। और बाड़मेर की बात कर लूँ तो चालीस पॉइंट छः है, ये आपको याद रखना। ये चार जिले ऐसे हैं जो कि राजस्थान में न्यूनतम महिला साक्षरता वाले जिले है, ये आपको याद रखना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सन 2002-2003 में राजस्थान राज्य के कुल कितने जिलों को अकाल प्रभावित जिले घोषित किए हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, बिल्कुल उस समय बत्तीस ही जिले थे और बत्तीस के बत्तीस यानी पूरे राजस्थान में अकाल पड़ा था। इसके अलावा मैं अन्य बात कर लूँ तो 2000-2001 में धौलपुर को छोड़कर सभी जिलों में पड़ा था, यानी 31 जिले के अंदर 2000-2001 में। इसके अलावा 2009-2010 की बात कर लूँ तो राजस्थान के 27 जिलों के अंदर अकाल पड़ा था। कितने जिलों में? 27 जिलों में, ठीक है। इसके अलावा नवीनतम बात कर लेता हूँ मैं, देखो 2021 और 22 की बात कर लूँ तो 10 जिलों के अंदर अकाल, 10 जिले जो थे अकाल से प्रभावित हैं। और जबकि 22 और 23 की मैं बात कर लूँ तो संभावित संभावना जो बताई केवल एक जिला अकाल से प्रभावित होगा, ठीक है। ये जो 22-23 का जो आंकड़ा बता रहा हूँ ना, ये संभावित आंकड़ा केवल एक जिला, बाकी ये जो 21-22 के ये सारे कंफर्म है, ठीक है। 22-23 के अंदर संभावना जो बताई केवल एक जिला अकाल से प्रभावित होगा, ठीक है। इसके अलावा अन्य तथ्य के अपन बात कर ले तो मैंने बताया था कि अकाल जो होता वो कितने प्रकार का होता है, तो वो चार तरह का होता है। अकाल कितने तरह का होता है? चार तरह का होता है। एक तो आपका अन्न अकाल, जब अन्न का अभाव हो जाता है। एक जल अकाल, जल का अभाव हो जाता है। एक तृण अकाल, जब पशुओं के लिए चारा और घास खत्म हो जाती है। एक त्रिअकाल होता है जिसमें अन्न अन्न भी नहीं होता, जल भी नहीं होता, तृण भी नहीं होता, ठीक है। तो राजस्थान के अंदर जो त्रिकाल पड़ा था ना, वो कब पड़ा था? तो उन्नीस सौ सत्तासी में पड़ा था, ठीक है। जानवरों के खाने के लिए चारा नहीं था, इंसानों को पीने के लिए पानी नहीं था और खाने के लिए अन्न नहीं था। इसे त्रिकाल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। कुछ अकालों की मैं बात कर लेता हूँ जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे सहसा मुदसा अकाल कब पड़ा था? तो सहसा मुदसा जो अकाल पड़ा था, सहसा मुदसा अठारह सौ बयालीस तैंतालीस में पड़ा था, ये आपको याद रखना। कब पड़ा था? अठारह सौ बयालीस तैंतालीस ईस्वी में पड़ा था। इसके अलावा मैं और बात कर लूँ एक छप्पनिया अकाल जो कि एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, तो ये कब पड़ा था? अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में पड़ा था, ठीक है। अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में इसका नाम जो छप्पनिया पड़ा था ना, विक्रम संवत, विक्रम संवत उन्नीस सौ छप्पन में पड़ा था, इसलिए इसे छप्पनिया अकाल के नाम से जाना जाता है। एक जो अपना काल पड़ा था महाकाल, जो कि उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में पड़ा था। कब पड़ा भाई? उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में पड़ा था। तो ये भी आपको याद रखना है, जो कि इंपॉर्टेंट तथ्य मैंने आपको बता दिया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर थर्टीन।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन बिल्कुल आपके सामने है। वन विभाग राजस्थान के प्रशासनिक प्रतिवेदन 2022 के अनुसार निम्नलिखित में से किन जिलों के समूह में 2019 से 21 के बीच अधिकतम दर से वन का विनाश हुआ है? यानी सर्वाधिक वनों की जो कटाई हुई कौन से जिलों में हुई, सर्वाधिक वनों की जो कमी हुई वो कौन से जिलों में हुई, ये पूछ रहा है। तो देख लेते सबसे पहला अपन, तो इसका जो देख लेते सबसे पहले जो सर्वाधिक कमी हुई ना वो आपको मैं बता देता हूँ। <clears throat> इसका जो सही आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सर्वाधिक कमी हुई जालोर के अंदर। जालोर में कितनी कमी हुई तो आपको याद रखना बत्तीस पॉइंट छियालीस प्रतिशत वनों की कमी जालोर में हुई। करौली की मैं बात कर लूँ तो छब्बीस पॉइंट सोलह प्रतिशत कमी करौली के अंदर हुई, ठीक है। इसके अलावा एक और तीस, तीसरे जिले की मैं बात कर लूँ सिरोही, सिरोही के अंदर जो कमी हुई तेरह पॉइंट उनचास प्रतिशत कमी हुई है, ठीक है। ये तीन जिले ऐसे हैं जहाँ सर्वाधिक वनों का विनाश हुआ, यानी वनों की कमी हुई है। जालोर बत्तीस पॉइंट छियालीस, करौली छब्बीस पॉइंट सोलह, सिरोही तेरह पॉइंट उनचास। अब के वृद्धि की बात भी कर ही लेते साथ का साथ, जो आपको अच्छे से याद रह जाएगा। सर्वाधिक वृद्धि की बात कर लूँ तो अजमेर के अंदर हुई है भी कितनी, छब्बीस पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत, छब्बीस पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत वृद्धि अजमेर में। दूसरे नंबर पर सर्वाधिक वृद्धि हुई पाली में छब्बीस पॉइंट जीरो एक, छब्बीस पॉइंट जीरो एक। तीसरी सर्वाधिक जो वृद्धि हुई बीकानेर में चौबीस पॉइंट दस प्रतिशत की वृद्धि हुई है, ठीक है। इसके अलावा मैं बता दूं तो राज्य के 19 जिलों में वनों में वृद्धि हुई है, जबकि 16 जिलों में कमी हुई है। 2019 से 21 की रिपोर्ट जो सत्रहवीं वन रिपोर्ट आई है ना, उसके अनुसार 19 जिलों में तो वनों में वृद्धि हुई है और 14 जिलों में वनों में कमी हुई है, ठीक है। ये तथ्य आपको याद रखना है। और इसके अलावा देखो बार बार जो कि प्रशासनिक दृष्टि से जो वनों का आंकड़ा पूछा जाता है, जो कि मैं बार बार आपको बताता भी हूँ, तो वो वापस से एक बार मैं रिपीट करता हूँ कि राजस्थान को प्रशासनिक दृष्टि से वनों को तीन भागों में बांटा। सबसे पहला आरक्षित वन, आरक्षित वन जो कि कितना प्रतिशत राजस्थान में है तो सैंतीस पॉइंट जीरो पाँच प्रतिशत। और सर्वाधिक आरक्षित वन कहाँ पाए जाते हैं? उदयपुर में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? उदयपुर में पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा दूसरे नंबर की मैं बात कर लूँ रक्षित वन, कौन सा वन? रक्षित वन या सुरक्षित वन दोनों एक ही है। कितना प्रतिशत राजस्थान में पाया जाता है? छप्पन पॉइंट पाँच, छप्पन पॉइंट पाँच प्रतिशत, ठीक है, छप्पन पॉइंट पाँच प्रतिशत जो कि राजस्थान में पाया जाता है। और तीसरा सबसे ज़्यादा जो रक्षित वन पाए जाते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? बारह में पाए जाते हैं। फिर अवर्गीकृत वन की मैं बात कर लूँ तो राजस्थान में कितना पाया जाता है? छः पॉइंट फोर सिक्स, ठीक है, छः पॉइंट फोर सिक्स जो सबसे ज़्यादा जो पाए जाते हैं बीकानेर में पाए जाते हैं अवर्गीकृत वन, ठीक है। तो ये तथ्य भी आपको याद रखने हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो सर्वाधिक झाड़ी वन जो पाए जाते हैं वो पाली में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? पाली में पाए जाते हैं। और अभिलेखित प्रदेश के राजस्थान के कुल अभिलेखित वन क्षेत्र की मैं बात कर लूँ तो बत्तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ, बत्तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में है। तो ये तथ्य भी आपको याद रखना है। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपके बिल्कुल सामने है। राजस्थान स्टेट इन्वायरमेंट पॉलिसी सर्वप्रथम किस वर्ष लागू की गई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 2010 में, 18 फरवरी 2010। कब? 18 फरवरी 2010 के अंदर इसे लागू किया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। भूखिया जगपुरा देलवाड़ा पट्टी जाना जाती है तो सोने के भंडार के लिए जानी जाती है। किसके लिए जानी जाती है? ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सोने के भंडारों के लिए जाना जाता है। अगले क्वेश्चन की मैं बात कर लूँ, बड़ा बाग जैसलमेर देवगढ़ चित्तौड़गढ़ में है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बड़ा बाग जैसलमेर और देवगढ़ चित्तौड़ के अंदर जो है वो पवन ऊर्जा है। कौन सी ऊर्जा है? पवन ऊर्जा है, ठीक है, आपको याद रखना ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पवन ऊर्जा की बात कर लूँ मैं तो सर्वप्रथम जो पवन ऊर्जा तो था वो अमर सागर जैसलमेर में थी। दूसरी में बात कर लूँ तो देवगढ़ हो जाएगा। तीसरी में बात कर लूँ तो बीठड़ी जो कि फलोदी जोधपुर में पड़ता है, ये तीसरी पवन ऊर्जा परियोजना थी, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मैं सौर ऊर्जा की बात कर लूँ तो प्रथम जो सौर ऊर्जा परियोजना थी ना वो मथानिया जोधपुर में, दूसरी आपकी गोरिन झुंझुनू में, फिर फागी जयपुर, फिर बालेसर जोधपुर और रावतभाटा चित्तौड़, यह भी सौर ऊर्जा के संयंत्र लगाए गए हैं। तो ये तथ्य भी आपको याद रखना है, लेकिन पहला जरूर याद रखना आपका मथानिया जोधपुर में देश का प्रथम सौर ऊर्जा परियोजना थी ये, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? तो गाइस अगला क्वेश्चन आपके सामने है, मेवाड़ टेक्सटाइल मिल अवस्थित है। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ये भीलवाड़ा में स्थित है। कहाँ स्थित है? मेवाड़ टेक्सटाइल मिल जो है भीलवाड़ा में स्थित है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक रीको का कृषि खाद्य फार्म केंद्र है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका फोर, बिल्कुल बोरानाडा जोधपुर राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में देखो जो फूड पार्क है ना वो चार ही फूड पार्क है, ठीक है, कौन कौन से है मैं आपको बता देता हूँ। कोजो अंग, कोजो अंग, ठीक है, को से आपका कोटा हो जाएगा, जो से आपका जोधपुर हो जाएगा, अंग से ए से आपका अलवर हो जाएगा और गे से आपका गंगानगर हो जाएगा, ठीक है। जो मेगा फूड पार्क है वो चार है, चार जिलों के अंदर है राजस्थान में, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूँ, ये एग्रो फूड पार्क्स मैंने आपको बताया, ठीक है, एग्रो फूड पार्क्स है जो कि ये चार मेगा फूड पार्क नहीं, मेगा फूड पार्क तो अजमेरगढ़ के रूपनगढ़ में था, ठीक है, वो वाला, लेकिन मैं एग्रो फूड पार्क की आपको बात कर रहा हूँ। इसके अलावा मैं रिको संस्था की बात कर लेता हूँ, तो रिको संस्था के बारे में आपको बता देता हूँ। रिको का जो पूरा नाम है ना, पहले आपको वो याद रखना क्या है, Rajasthan state industrial development and investment corporation, ये रिको का पूरा नाम है, ठीक है। हिंदी में बात कर लेते हैं राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास और निवेश निगम। इसका मुख्यालय जो स्थित है वो जयपुर में स्थित है। इसकी स्थापना जो हुई थी 28 मार्च उन्नीस सौ उनसत्तर में हुई थी। कब हुई थी? 28 मार्च उन्नीस सौ उनसत्तर में। इसका उद्देश्य क्या है, कार्य क्या करती है? तो ये मध्यम और वृहद जो उद्योग होते हैं ना उसको विकसित करने के लिए जमीन और ऋण देती है, यानी लोन और जमीन उपलब्ध करवाती है। ये भी आपको याद रखना है।
ये इंपॉर्टेंट जो तथ्य थे मैंने आपको बता दिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। हाल ही में राजस्थान के एक मूल निवासी महिला विंग कमांडर भारतीय वायुसेना की वीरता पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला बनी है। तो उसका क्या नाम है? तो उसका जो नाम है दीपिका मिश्रा। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान वन विभाग द्वारा हाल ही में घोषित तीन वन्य जीव संरक्षण रिजर्व है, कौन कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू सौरसेन बारा, खिंचन जोधपुर और हमीरगढ़ भीलवाड़ा। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये कुल मिला के छब्बीस हो गए थे, छब्बीस भी वर्तमान के अंदर एक सत्ताईसवां और कंजर्वेशन रिजर्व घोषित किया गया जो बांज आमली जो कि बारह में पड़ता है। राजस्थान में कुल कितने कंजर्वेशन रिजर्व हो गए? तो सत्ताईस हो गए, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। तेरह और चौदह मार्च 2023 को किस स्थान पर राजस्थान मिलेट्स कॉन्क्लेव आयोजन किया गया था? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार जयपुर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मार्च 2021 में एक सीजन में पाँच आठ हज़ार मीटर पर्वत शिखरों पर चढ़ने वाली प्रथम और एकमात्र भारतीय है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक बलजीत कौर। कौन सी भी? बलजीत कौर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मार्च 2023 में भारत के प्रधानमंत्री ने वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 का उद्घाटन किया। इस समिट का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन वाराणसी। कहाँ किया गया था? वाराणसी में किया गया था। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। इम्प्रिंट इंडिया योजना भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक सहयोगी पहल है, किस पर केंद्रित है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, तकनीकी रूप से उन्नत राष्ट्र के लिए अनुसंधान और नवाचार को बढ़ावा देने पर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ये करंट अफेयर के सवाल चल रहे हैं आपके। हाल ही में भारतीय मूल के एक व्यक्ति को विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में चयनित किया गया, उसका नाम क्या है? उसका नाम है अजय बंगा। ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस देश में मलेरिया उन्मूलन के लिए एशिया पैसिफिक नेताओं का कॉन्क्लेव 2023 की मेजबानी की है? तो ऑप्शन नंबर एक भारत, अपना प्यारा देश भारत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा की थीम है, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल option number two, W H O eight seventy five saving lives driving health for all. Option number two आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अब ये कुछ जो अलग क्वेश्चन आगे, फिर राजस्थान जीके के क्वेश्चन पे चलते हैं सीधे अपन पीछे की साइड राजस्थान जीके दिया हुआ, ये आपके फिर साइंस के और मैथ्स के क्वेश्चन आ गए। नीचे और है राजस्थान के अच्छे अच्छे क्वेश्चन है नीचे बने हुए आपके दस से बारह क्वेश्चन और बने हुए, तो उन्हें भी देख लेते हैं अपन। ठीक है, ये आगे, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट है, ये आ गया। भरतपुर जिले के किस गांव में उत्खनन से ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं? ठीक है, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर टू नोह भरतपुर से मिले। अभी कहाँ से मिले? नोह भरतपुर से मिले। ठीक है, नोह भरतपुर सभ्यता की मैं बात कर लूँ तो ये भरतपुर में पड़ती है। इसका उत्खनन जो किया था किसने किया था? आर सी अग्रवाल ने किया था। भाई किसने किया था? आर सी अग्रवाल ने, ये भी आपको याद रखना। ठीक है, और यहाँ से जो एक विशाल का विशाल का यक्ष की प्रतिमा मिली, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, जाख बाबा की जो मूर्ति मिली वो भी यहाँ से मिली आपको।
इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो नौ सभ्यता के निवासी जो मकान बनाने में पक्की ईंटों का प्रयोग करते थे। कौन सी ईंटों का प्रयोग करते थे? पक्की ईंटों का प्रयोग करते थे। नौ सभ्यता में कुषाण नरेश हुविष्क और वासुदेव के सिक्के प्राप्त हुए। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कुषाण नरेश एक तो हुविष्क और दूसरा वासुदेव के सिक्के यहाँ से प्राप्त हुए। नौ नौ से ताम्रयुगीन, आर्ययुगीन और महाभारत कालीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए। एक तो ताम्रयुगीन हो गया, एक आर्ययुगीन हो गया, एक महाभारत कालीन अवशेष आपको यहाँ से प्राप्त हुए है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मुगल सम्राट जहांगीर के द्वारा बीकानेर के महाराजा राय सिंह को कितना मनसब प्रदान किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पाँच हजार का मनसब दिया गया। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कब दिया गया था ये एग्जाम में पूछा था, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 1605 ईस्वी में दिया गया था। कब दिया गया था भाई? 1605 ईस्वी में दिया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन बिल्कुल आपके सामने है। जयपुर में राजनीतिक चेतना और उदय और विकास में निम्न में से किसने योगदान दिया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा अर्जुन लाल सेठी। अर्जुन लाल सेठी की मैं बात कर लूँ तो 1880 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। ये चौमू ठिकाने के कामदार पद पे इनकी नियुक्ति हुई थी, इनको नौकरी करते थे। और 1906 में इन्होंने जैन शिक्षा प्रचारक समिति की स्थापना करी थी। बाद में इसको जैन वर्धशाला में स्थापित कर दिया और 1907 में इसका स्थानांतरण अजमेर में कर दिया, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो 12 दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग के जुलूस पर बम फेंके जाने की घटना के पीछे की जो रूपरेखा जो तैयार की थी ना वो अर्जुन लाल सेठी ने तैयार करी थी। किसने? अर्जुन लाल सेठी ने तैयार करी थी, ये भी आपको याद रखना जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इनकी जो प्रमुख ग्रंथ है, एक तो स्त्री मुक्त हो गया, एक शुद्ध शूद्र मुक्ति हो गई, एक स्त्री मुक्ति हो गई, एक महेंद्र महेंद्र प्राज्य हो गई, ये इनकी प्रमुख किताब है यानी ग्रंथ है, ये भी आपको याद रखना है। और अंतिम इनका जो अंतिम समय बीता था वो अजमेर दरगाह में बीता था। इन्होंने अपना नाम बदलकर करीम खां रख लिया था। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, रूपाजी और करपाजी। हाँ, क्वेश्चन क्या है पहले वो तो देखो। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सुमेलित है, यानी सुमेलित है कौन सा है वो आपको बताना है। रूपाजी करपाजी बेगू किसान आंदोलन, नानक जी भील देवा गुज्जर बीकानेर किसान आंदोलन, नानजी और ठाकरी पटेल बूंदी किसान आंदोलन, देवा गुज्जर और भवानी शंकर ये सीकर किसान आंदोलन। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए सुमेलित है। रूपाजी और करपाजी का जो संबंध है वो बेगू किसान आंदोलन से है। किनसे? रूपाजी और करपाजी के जो मौत के घाट उतरे थे वो बेगू किसान आंदोलन के दौरान आंदोलन करते हुए मारे गए थे, ठीक है, शहीद हो गए थे ये। वो नानक भील और देवा गुज्जर इनका संबंध बीकानेर किसान आंदोलन से नहीं, भील किसान आंदोलन डाबी डाबी हत्याकांड से। कौन से डाबी हत्याकांड जो कि 2 अप्रैल 1923 को हुआ था। नानजी पटेल और ठाकरी पटेल का जो संबंध है वो बिजोलिया किसान आंदोलन से है, ये आपको याद रखना है।
अगले क्वेश्चन के ऊपर जाते हैं गाइस। गोपाल दास, खूबराम, सत्यनारायण और मानमल जैन, इनमें से कौन बीकानेर राजद्रोह षड्यंत्र मामले में सम्मिलित है, ये बताना आपको। तो, तो मैं बता देता हूँ, गोपाल दास भी था आपका, खूबराम सत खूब नाम खूबराम का पूरा नाम खूबराम सर्राफ था और सत्यनारायण सर्राफ था, तो ये तीनों शामिल थे, जबकि मानमल जैन शामिल नहीं था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका एक दो तीन, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो बीकानेर राजद्रोह षड्यंत्र जो हुआ था नाइनटीन थर्टी टू में हुआ था। कब हुआ था भाई? उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राजस्थान के एकीकरण के तृतीय चरण में डैश को संयुक्त राजस्थान में शामिल किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, उदयपुर को शामिल किया गया था। किसको शामिल किया गया था? अट्ठारह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुआ था तृतीय चरण, इसमें उदयपुर को शामिल किया गया था, ठीक है। वो राज प्रमुख जो बनाया था उदयपुर के, किसके बनाया था? उदयपुर के स्वरूप सिंह को बनाया था। किसे बनाया था? उदयपुर के स्वरूप सिंह को बनाया था। ये भी आपको याद रखना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन से मंदिर गुज्जर प्रतिहार शैली के हैं? जैसे मैंने कल या परसों वाले पेपर में पहला क्वेश्चन ही आपको बताया था आपको, अगर आपने मेरा वो वाला वीडियो देखा हो तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। जगत अंबिका गुज्जर प्रतिहार कालीन है, किराड़ू के सोमेश्वर मंदिर गुज्जर प्रतिहार कालीन है, गोट मांगलोद का दधी माता का मंदिर ये भी गुज्जर प्रतिहार कालीन है। लेकिन चित्तौड़गढ़ किले का जो समिधेश्वर मंदिर है ना, ये बिल्कुल गुज्जर प्रतिहार नहीं है, ठीक है। ये ये कौन सी शैली में? तो ये सोलंकी शैली में निर्मित है। कौन सी शैली में निर्मित? सोलंकी शैली में निर्मित है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो गुज्जर प्रतिहार, अच्छा इस, इसमें जो होंगे तीन चार, देखो देखो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा आपका, ठीक है। केवल पहले वाले को छोड़ के बाकी सब गुज्जर प्रतिहार कालीन मंदिर है। गोविंद गुरु किस आंदोलन के नेता थे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा भील आंदोलन, ठीक है। गोविंद गुरु का जो संबंध था वो भील आंदोलन से। गोविंद गुरु ने संत सभा की स्थापना करी थी, जिसमें कब करी थी? तो उन्नीस सॉरी अट्ठारह सौ तिरासी में करी थी। कब करी थी? अट्ठारह सौ तिरासी ईस्वी में करी थी, ये भी आपको याद रखना, ठीक है। और एक मोतीलाल तेजावत, उनका संबंध भी भील आंदोलन से, एक ही आंदोलन से था, ठीक है। उन्होंने भी भीलों के उत्थान के लिए कार्य किए, जैसे गिरी गोविंद गिरी ने करे थे, इसी तरह मोतीलाल तेजावत ने भी किए हैं, ठीक है। तो आज के सेशन को यही समाप्त करते हैं, अगले सेशन में आपसे फिर मुलाकात होगी साथियों, तो धन्यवाद।